हेलो स्टूडेंट्स, हम पिछले लेक्चर में केंचुए के बाह्य लक्षण, शरीर पर उपस्थित बाह्य छिद्र तथा आहार नाल का अध्ययन कर चुके हैं। इस लेक्चर के अंदर जो हमारा जूलॉजी के अंदर फर्स्ट ईयर का प्रैक्टिकल है, उससे संबंधित जो प्रयोग है उसके बारे में पढ़ेंगे। तो सबसे पहले केचुए का जो परिसंचरण तंत्र है, इसका परिसंचरण तंत्र सर्कुलेटरी सिस्टम बंद प्रकार का होता है, क्लोज्ड सर्कुलेटरी सिस्टम है, जिसके अंदर कुछ अनुदैर्ध्य लॉन्गिट्यूडनल ब्लड वेसल्स होती हैं तथा कुछ ट्रांसवर्स अनुप्रस्थ ब्लड वेसल्स पाई जाती हैं। ये सम्मिलित होकर एक क्लोज्ड नेटवर्क का निर्माण करते हैं। तो अर्थवर्म के अंदर जो है क्लोज सर्कुलेशन है और इसके अंदर हार्ट, ब्लड वेसल्स, रक्त केशिकाएँ तथा रक्त ग्रंथियाँ, ब्लड ग्लैंड्स पाई जाती हैं। अच्छा, जो क्लोज सर्कुलेटरी सिस्टम है तो उसमें हमने कोई आर्टरी या वेन नाम नहीं दिया, क्योंकि इसके अंदर जो डॉर्सल ब्लड वेसल है उसके अंदर वितरण तथा संग्रह दोनों कार्य होते हैं। एक से तेरह तक यह जो है वितरण का कार्य करती है, जबकि अंतिम खंड से चौदहवें खंड तक यह जो है संग्रह का कार्य करती है। अच्छा, इसमें हृदय के साथ साथ जो डॉर्सल ब्लड वेसल है इसमें संकुचनशीलता भी पाई जाती है और कई अन्य छोटी रक्त केशिकाएँ हैं जो आहार नाल और त्वचा को रक्त देने का कार्य करेगी। जो रक्त ग्रंथि है वह फेरेंजियल नेफ्रिडिया के साथ चौथे, पांचवें और छठे खंड में उपस्थित होती है, जिनमें रक्त केशिका कोशिकाएँ तथा हीमोग्लोबिन का निर्माण होता है। कोशिकाओं में आरबीसी नहीं पाए जाएँगे। अधिकतर जो सेल्स हैं, जो इसके ब्लड सेल्स हैं, वह फैगोसिटिक भक्षाण्विक प्रकार के होते हैं। यह देखिए, यह डॉर्सल ब्लड वेसल है। जब आप डिसेक्ट करते हैं या बाहर से भी देखते हैं तो यह स्पष्ट रूप से दिखाई देती है। जो परिसंचरण तंत्र है वह श्वसन के साथ ही जुड़ा हुआ रहता है, क्योंकि श्वसन की प्रक्रिया में जो ऑक्सीजन ली जाती है परिसंचरण के द्वारा उसका वितरण होता है। तो जिस प्रकार आपने देखा परिसंचरण तंत्र में छोटी-छोटी रक्त केशिकाएँ त्वचा के चारों तरफ उपस्थित थी, वो इसलिए थी क्योंकि इसका श्वसन जो है वो त्वचा के द्वारा होता है और त्वचा से होने वाले श्वसन को त्वक श्वसन या क्यूटेनियस रेस्पिरेशन कहते हैं। इसके अंदर त्वचा को नम रखा जाता है, इसके लिए म्यूकस ग्रंथि और सिलोमिक द्रव्य कार्य करते हैं। इसमें जो धूप है उसका असर कम होना चाहिए। इस कारण से जो भी जीव त्वक श्वसन करते हैं वो रात्रिचर होते हैं, नॉक्टर्नल होते हैं तथा रक्त केशिकाएँ बहुत ज़्यादा पाई जानी चाहिए, जैसा अभी हमने देखा। अन जो नेक्स्ट है वो है एक्सक्रीटरी सिस्टम। इसमें नेफ्रीडिया पाए जाते हैं। नेफ्रीडिया या जिसे हम हिंदी में वृक्कक कहते हैं। तीन प्रकार के नेफ्रीडिया होते हैं। पंद्रहवें खंड से अंतिम खंड तक सेप्टल नेफ्रीडिया, पटीय वृक्कक। फिर इसकी त्वचा पर लगभग प्रत्येक खंड में इंटेग्यूमेंटल या अध्यावरणीय वृक्कक पाए जाते हैं और ग्रसनी के अंदर चार पाँच छः खंड में फेरेंजियल नेफ्रीडिया उपस्थित होते हैं। तो इस प्रकार से आप देख रहे हैं, ये जो बारीक बारीक डॉट्स आपको पूरे में दिखाई दे रहे हैं, ये सब नेफ्रीडिया हैं। तो चौथे, पांचवें, छठे खंड में, ये तीन खंड के अंदर यहाँ पर लगभग 200 नेफ्रीडिया का एक झुंड होता है और साथ में इनके रक्त जो ग्रंथियाँ हैं, ब्लड ग्लैंड्स, वो भी पाई जाती हैं। यदि आप क्लाइटेलम का भाग देखें, ये वाला चौदह, पंद्रह, सोलहवें खंड में यहाँ पर 2000 से अधिक नेफ्रीडिया, इंटेग्यूमेंटल नेफ्रीडिया हर खंड में होते हैं। इनको फॉरेस्ट ऑफ नेफ्रीडिया भी कहा जाता है। और बाद में जो यहाँ आप नीचे देख रहे हैं, ये सेप्टल नेफ्रीडिया है, जो प्रत्येक पटीय पट पे यानी सेप्टा पर पाए जाएंगे, जिनको हम सेप्टल नेफ्रीडिया कहेंगे। तो जैसा हमने कहा, तीन प्रकार के नेफ्रीडिया हैं। सेप्टल नेफ्रीडिया जो प्रत्येक दो खंडों के बीच में जो पार्टीशन होता है सेप्टा, उसमें पाए जाते हैं दोनों ओर। प्रत्येक ओर यह लगभग चालीस से अस्सी के करीब होते हैं। और जो इंटेग्यूमेंट्री नेफ्रीडिया है वो बाहरी त्वचा की तरफ होते हैं। इसमें सामान्यतः पहले दूसरे खंड में तथा अंतिम खंड को छोड़कर शेष सभी में पाए जाएंगे। और जैसा हमने कहा था, इंटेग्यूमेंट्री नेफ्रीडिया या अध्यावरणीय वृक्कक संख्या में सर्वाधिक होते हैं क्लाइटेलम क्षेत्र में। फेरेंजियल नेफ्रीडिया तीन गुच्छों में, तीन जोड़ी गुच्छों में पाए जाते हैं, फोर्थ, फिफ्थ तथा सिक्स्थ सेगमेंट के अंदर। यह सेप्टल नेफ्रीडिया है जो आप इसकी त्वचा में से पंद्रहवें खंड के सेप्टा में से निकालेंगे और इसको हमें माइक्रोस्कोप के नीचे इसका अध्ययन करना होता है आपके सिलेबस के हिसाब से। और इसकी जो संरचना है वो कुछ इस प्रकार की रहती है, जिसमें एक कुंडलित पाली ट्विस्टेड लोब होती है, एक सीधी पाली या स्ट्रेट लोब जिसके अंदर सीलिएटेड नलिकाएं होती हैं। नेफ्रोस्टोम से यह सिलोमिक द्रव से अपशिष्ट को छान कर लेता है। बाकी जो सीधी पाली और कुंडलित पाली है उसमें इनमें से पुनः जो महत्वपूर्ण चीज़ें हैं उनको अवशोषित कर लिया जाता है। बाकी को टर्मिनल डक्ट की सहायता से जो लेटरल एक्सक्रीटरी कैनाल है उसके अंदर छोड़ते हैं। लेटरल एक्सक्रीटरी कैनाल से फिर इसको सुप्रा इंटेस्टाइनल कैनाल में छोड़ दिया जाता है। यह आप फाइल में जो चित्र बनाएंगे, जैसा आप अपने पूर्व साथियों की फाइल का चित्र यहाँ मैंने लगा रखा है, ऐसा ही चित्र आप या तो बुक से या जो अभी वीडियो में आपने देखा उससे देखकर आपको इसे बनाना है। नेफ्रीडिया का कार्य आप जानते हैं उत्सर्जन है। यह शरीर के द्रवों का संतुलन बनाए रखता है और जो अपशिष्ट है उनको बाहर निकालने का कार्य भी करेगा। अर्थवर्म में मोस्टली जो एक्सक्रीटरी प्रोडक्ट है वो यूरिया होता है, क्योंकि ये नम मृदा में पाया जाता है, गीली मिट्टी में मिलता है। लेकिन अगर जल की मात्रा बढ़ जाए तो अमोनिया भी अच्छी खासी मात्रा में यह निकालता है। और सभी जो नेफ्रीडिया हैं वो रक्त से तथा सिलोमिक द्रव से अपशिष्टों को एकत्रित करते हैं। जो सेप्टल नेफ्रीडिया है और जो फेरेंजियल नेफ्रीडिया वो आहार नाल में खुलते हैं। अगर आहार नाल में खुल रहे हैं तो उनको कहा जाएगा एंटरोनेफ्रीडिया, किंतु जो अध्यावरण पर है, इंटेग्यूमेंट पर है, उनको हम कहेंगे एक्स्ट्रोनेफ्रीडिया या एक्सोनेफ्रीडिया, जो बाहर खुल रहे हैं, अपशिष्ट को बाहर छोड़ते हैं। जो यूरिया का निर्माण होता है इसमें वो क्लोरैगोजन सेल्स करती हैं, जो आंत्र की बाहरी सतह पर उपस्थित होती है। हमारे मानव शरीर में या वर्टिब्रेट्स के अंदर यूरिया का संश्लेषण कौन करता है? यूरिया का संश्लेषण हमारे लिवर में, यकृत में होता है, लेकिन केचुए में लिवर नहीं है। उसके स्थान पर क्लोरैगोजन कोशिकाओं में यूरिया का निर्माण किया जाएगा। अगला जो है तंत्रिका तंत्र। तंत्रिका तंत्र काफ़ी विकसित प्रकार का है और इसमें हमें एक नर्व रिंग जो आपको आगे फेरिंग्स रीजन में दिखाई दे रही है और वेंट्रल नर्व कॉर्ड दिखाई देगी। तो नर्वस सिस्टम के अंदर नर्व रिंग या जिसे अपन ब्रेन रिंग भी कह देते हैं और वेंट्रल नर्व कॉर्ड है। प्रत्येक खंड में एक खंडीय गुच्छिका सेगमेंटल गैंग्लियन उपस्थित होती है। इसके अंदर भी तंत्री कोशिकाओं का समूह पाया जाता है। तो जब आप इसका डिसेक्शन करते हैं तो स्लाइड में इस तरह से इसकी नर्व रिंग को निकाल कर आपको स्टेन अभिरंजित करना होता है और फाइल में इस प्रकार से आप इसको बनाएंगे। तो नर्व रिंग जो है वो हमें थर्ड फोर्थ सेगमेंट में मिलेगी, ग्रसनी के चारों ओर होती है।
और ब्रेन रिंग के ऊपर की तरफ सुप्राफेरेंजियल गुच्छिकाएँ पाई जाएगी, यानी अधिग्रसनी गुच्छिका होती है। नीचे की तरफ सब फेरेंजियल गुच्छिकाएँ होती हैं और इनको जोड़ने के लिए सरकमफेरेंजियल कनेक्टिव कार्य करते हैं। यह इस प्रकार से हमने जो है इसकी नर्व रिंग को आप देख रहे हैं। ये सुप्राफेरेंजियल गैंग्लियन, ये सब फेरेंजियल और ये नर्व कॉर्ड यहाँ पर। ये ऊपर की जो गैंग्लियंस है इसको मैग्नीफाई करके आप देख रहे हैं। और ये जो है पीछे की तरफ जाती हुई ये नर्व कॉर्ड, ये पीछे की तरफ जाती हुई वेंट्रल नर्व कॉर्ड डबल दोहरी होती है, गुच्छिका युक्त होती है, ठोस होती है। हमारी जो नर्व कॉर्ड है यानी स्पाइनल कॉर्ड वो खोखली रहती है, लेकिन इन्वर्टिब्रेट के अंदर वह ठोस होगी, सॉलिड होगी। प्रत्येक खंड में सेगमेंटल गुच्छिकाएँ हैं और जो नर्व कॉर्ड के अग्रभाग यानी थर्ड और फोर्थ सेगमेंट में यह द्विविभाजित होकर फेरिंग्स के चारों तरफ का भाग जो है वह बनाती है। सेरिब्रल गैंग्लियन से यानी जो ऊपर के जो गुच्छिकाएँ हैं उनसे तंत्रिकाएँ अग्रभाग की तरफ जाती है, मुख के चारों तरफ की पेशियों को और संवेदांग को। ये देखिए यहाँ पर यह जो आप देख रहे हैं यह नर्व रिंग निकाली जा रही है, ये पीछे नर्व कॉर्ड है, ये यहाँ नर्व रिंग है इस तरह से। तो ventral nerve cord and the brain, brain यानी इसकी नर्व रिंग को ही ब्रेन कहा जाता है। इसको अब हमने और अधिक स्पष्ट कर दिया है। ये तो यहाँ जो है ये हमारी नर्व रिंग है और इसको ये इस तरह से बाहर निकाल लिया। बहुत ही छोटी होती है और बहुत ही नाजुक होती है, तो आपको बहुत सावधानी से इस नर्व रिंग को करना है। ये पीछे की तरफ जो है वो नर्व कॉर्ड है, ये नर्व कॉर्ड गुजर रही है जो आप सफ़ेद रंग में ये देख रहे हैं, ये ये नर्व कॉर्ड है जो आहार नाल के नीचे से गुजरती है, ये इस तरह से। तो इनको हमें जो है डिसेक्ट आउट करना होता है और नर्व कॉर्ड ये नीचे की तरफ रहेगी जिसके अंदर कुछ विशिष्ट गुच्छिकाएँ भी हमें मिलती हैं। और ये फाइल में जो इसका चित्र आप बनाएंगे तो प्रैक्टिकल फाइल के अंदर नर्वस सिस्टम ऑफ अर्थवॉर्म, केंचुए का तंत्रिका तंत्र चित्र बनाएंगे। और तंत्रिका तंत्र से ही जुड़े विभिन्न संवेदांग हैं, पूरे शरीर में फैले रहते हैं। इसके पास वास्तविक नेत्र तो नहीं है, लेकिन प्रकाश संवेदी संरचनाएं एल आकार आकार की जो है वो पाई जाती है। साथ ही शरीर में कंपन और रसायन के लिए भी संवेदी संरचनाएं उपस्थित होती है। जो एल आकार की प्रकाश संवेदी संरचनाएँ हैं उन्हें फियोजोम कहा जाता है और जो फोटो रिसेप्टर के रूप में, लाइट के रिसेप्टर के रूप में कार्य करती हैं। वेंट्रल नर्व कॉर्ड के अंदर हमें चार बड़े तंत्रिका तंतु मिलते हैं जिन्हें जाइंट एक्सॉन्स कहा जाता है और यह एक प्रकार से रिफ्लेक्स प्रक्रियाओं को अनुक्रियी अनु जो कंपी प्रक्रियाएँ हैं उनको नियंत्रित करने का कार्य करेंगे। लास्ट में जो इसका प्रजनन तंत्र है, चूँकि ये उभयलिंगी जीव है, नर तथा मादा जननांग एक ही जीव में मिल रहे हैं, तो जो नर प्रजनन तंत्र है उसको हम अलग से पढ़ते हैं समझने के लिए। तो एक जोड़ी वृषण दसवें खंड में और दूसरा जोड़ी वृषण ग्यारहवें खंड में उपस्थित होंगे। तो दो जोड़ी वृषण यानी चार टेस्टीज इसके अंदर पाई जाती हैं। इनके समीप से जो है वॉस डेफरेंस निकलेगी जो नीचे की तरफ बढ़ती हुई अट्ठारहवें खंड में जुड़ जाती है। सत्रहवें और उन्नीसवें खंड में एक जोड़ी सहायक ग्रंथियां भी होती हैं जिनसे चिपचिपा पदार्थ निकलता है जो दो केचुओं को आपस में जोड़े रखने में मदद करता है। और प्रोस्टेट ग्रंथि भी यहाँ पर नर जनन छिद्र के साथ बाहर खुलती है। देखिए जो नर जनन छिद्र है उसके अंदर ये आप एक जोड़ी और दो जोड़ी टेस्टीज देख रहे हैं। इनके नीचे की तरफ जो है ये अंडाकार जो संरचनाएँ हैं यह सेमाइनल वेसिकल्स हैं जिनके अंदर शुक्राणुओं का परिपक्वन परिवर्धन होता है। इसके बाद <clears throat> जो शुक्राणु है वो परिपक्व होकर यहाँ पर एक कीप समान संरचना होती है उसमें आ जाते हैं और वहाँ से फिर ये नीचे आएंगे वॉस डेफरेंस से। यहाँ सत्रहवें से इक्कीसवें तक ये सफ़ेद रंग की जो आप संरचना देख रहे हैं ये वाली, यह प्रोस्टेट ग्रंथि है। ये लम्ब्रिकस के वृषण की संरचना है और अठारहवें खंड में ये नर जनन छिद्र, मादा जनन छिद्र तुलनात्मक रूप से सरल है, आसान है। इसके अंदर एक जोड़ी अंडाशय जो है वह हमें तेरहवें खंड में मिलते हैं जो पटीय जो सेप्टा है उसके साथ जुड़े हुए रहते हैं। और यह जो अंडाशय है उंगली समान कई प्रवर्धों के बने हुए रहते हैं जिनमें अंडों का एक रैखिक क्रम से लीनियर फॉर्म में डेवलपमेंट होता है। तो यहाँ पर ये जो डार्क कलर में आप देख रहे हैं ये ओवरीज हैं, ये ओविडक्ट है और यह एक जनन छिद्र से बाहर की तरफ खुलेगी। तो ओवरीज, ओविड्यूकल फनल, ओविडक्ट तथा शुक्राणु ग्रहण करने के लिए इनमें स्पर्मेथिका होती है। ये क्लाइटेलम जहाँ पर नर जनन छिद्र चौदहवें, मादा जनन छिद्र चौदहवें खंड में खुल रहा है।
शुक्रग्राही जो ऊपर की तरफ यहाँ स्थित है, five six, six seven, seven eight, eight nine खंडों के पट पर यह ओपन होते हैं, खुलते हैं। प्रत्येक जो स्पर्मेथिका है, शुक्रग्राही है, उसमें एक डाइवर्टिकुलम अंधनाल और एक एम्पुला जहाँ पर संग्रहित किए जाते हैं शुक्राणु मैथुन के बाद। तो ये ऊपर का चित्र आप बनाएंगे स्पर्मेथिका का और नीचे अंडाशय का। जो इनमें सेक्सुअल रिप्रोडक्शन है, सामान्यतः बारिश के मौसम में रात्रि के समय पर होता है और ऐसा माना जाता है कि दो केंचुए जो हैं वे अपना सिर एक दूसरे के विपरीत दिशा में रखकर आपस में जुड़ते हैं। इस प्रकार से जुड़ते हैं कि एक केंचुए का अट्ठारहवां खंड जिसमें नर जनन छिद्र है, दूसरे केंचुए के पांचवें छठे अंतरखंड पर आ जाता है जिसमें शुक्रग्राही का छिद्र होता है। इस प्रकार से वे एक दूसरे में शुक्राणुओं का स्थानांतरण करते हैं। तो यहाँ पर जो है दोनों जननांग होने के बाद भी स्वनिषेचन नहीं है, बल्कि क्रॉस फर्टिलाइजेशन है, क्योंकि हमें पता है क्रॉस फर्टिलाइजेशन से जेनेटिक वेरिएशंस प्राप्त होते हैं। मैथुन के उपरांत दोनों केंचुए पृथक हो जाते हैं और दोनों ही कोकून का निर्माण करते हैं। यह कोकून जो है वह किससे बनेगा? क्लाइटेलम से बनेगा। और यह कोकून काइटिन युक्त संरचना रहती है जिसमें कुछ अंडे और शुक्राणु रहते हैं और इनके अंदर फिर परिवर्धन होगा केंचुए के नवजात का। लार्वा प्रावस्था नहीं होती, इन कोकून से छोटे नवजात कृमि ही बाहर निकलते हैं जिनकी संख्या दो से लेकर दस तक हो सकती है। कई बार तो एक ही निकलता है क्योंकि पोषण की कमी की वजह से एक ही परिवर्तित हो पाता है। तो दो से बीस तक वैसे कुछ पुस्तकों में लिखा हुआ रहता है। कोई लार्वा नहीं है, यानी इसका जो परिवर्धन है वो डायरेक्ट डेवलपमेंट है, प्रत्यक्ष परिवर्धन इसके अंदर पाया जाता है। केंचुआ कृषक का, किसान का दोस्त माना गया है क्योंकि ये मिट्टी को ढीला करता है, वहाँ वायु पहुँचाता है जड़ों तक, उसकी वृद्धि बढ़िया करता है। जो फसलों का अपशिष्ट है, जो बचा हुआ भाग है, उसको यह खाद में परिवर्तित करता है। केंचुए की बनी हुई खाद को वर्मी कंपोस्टिंग कहते हैं। केंचुए को मछली पकड़ने वगैरह के लिए एक शिकार का चारा के रूप में भी उपयोग में लाया जाता है। तो ये इसके कुछ महत्वपूर्ण जो उपयोग हुए। कई पक्षी, कई अन्य जीव जो हैं वो केंचुए को खाते हैं, तो यह उनके आहार का एक मुख्य भाग भी है। तो आज हमने जो पढ़ा है केंचुए के बारे में, उसके आपको चित्र प्रैक्टिकल फाइल्स में बनाने हैं और इस वीडियो को बार-बार देखकर उन पॉइंट्स को भी समझना है। Thank you.